दोस्तों, स्प्रिंग सीज़न में जब हम नर्सरी जाते हैं तो वहाँ पे हमें बहुत सारे कलरफुल फोलिएज वाले प्लांट दिखते हैं, जिसे ख़रीदने का बहुत मन करता है, लेकिन ज़्यादातर इंडोर प्लांट महँगे होते हैं। तो हम डरते हैं कि अगर इसकी केयर सही से नहीं हुई तो हमारे प्लांट बिगड़ जाएँगे और हमारे पैसे डूब जाएँगे। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ ऐसे ही कुछ इंडोर प्लांट शेयर करूँगी जो सस्ते भी है, लो मेंटेनेंस प्लांट है और एयर प्योरीफायर भी है। और इसके अलावा उसके कलरफुल पत्तों से हमारे गार्डन में रंग भी बिखेरते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं रश्मि स्वागत करती हूँ आप सबका Nirmay's garden में। तो दोस्तों, इस लिस्ट में सबसे पहला नाम बहुत ही खूबसूरत पत्तियों वाला प्लांट एग्लोनिमा है। इसे चाइनीज़ एवरग्रीन भी कहते हैं। इसकी पत्तियों में बहुत अलग-अलग कलर के वेरिएशन होते हैं। इसके हिसाब से इसकी प्राइस वेरी करती है। इसके ब्राइट कलरफुल पत्ते वाले प्लांट थोड़े महँगे आते हैं, लेकिन ये जो ग्रीन फोलिएज वाले प्लांट है वो आसानी से चालीस रुपये से अस्सी रुपये के बीच में मिल जाते हैं। ये मेरा सिल्वर स्टोन और ये सिल्वर क्वीन प्लांट है। इसके अलावा ये पिंक एग्लोनिमा है। अगर घर में रख रहे हैं तो इसे इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में रखिए और अगर बाहर तो उसे शेड एरिया में रखिए। इसे वार्म और ह्यूमिड एनवायरनमेंट चाहिए, तो आप इसके आसपास नमी बनाए रखें। इसकी मिट्टी वेल ड्रेन बनाएँ और पानी तभी डालें जब एक इंच तक की ऊपर की लेयर ड्राई हो जाए। ये एक एयर प्योरीफायर प्लांट है जो इजी टू ग्रो है और अगर आप एक बार इसके प्लांट ले आओगे तो फिर आपके पास ये प्लांट हमेशा बना रहेगा, क्योंकि ये अपने साइड से बेबी पप्स निकालते हैं तो उससे ये प्लांट मल्टीप्लाई होता रहता है। ये मेरा स्पार्कलिंग सारा और ये लिपस्टिक एग्लोनिमा का प्लांट है। फिर अगला प्लांट है bamboo plant, जिसे हम वास्तु के हिसाब से शुभ प्लांट मानते हैं। ये भी एकदम लो मेंटेनेंस वाला प्लांट है और बहुत ही सस्ते में मिलता है, ये भी बहुत महंगा नहीं आता है। ये एक एयर प्यूरीफायर प्लांट है और इसे आप मिट्टी में और पानी में दोनों में ग्रो कर सकते हो। अगर आप पानी में लगाते हो तो इसे हफ्ते में एक बार इसका पानी ज़रूर चेंज करें और मिट्टी में लगाते हो तो इनको इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में रखें। ये एक मॉइस्चर लविंग प्लांट है तो इसकी मिट्टी में मॉइस्चर बनाए रखने के लिए रेगुलर वाटरिंग करें। बाकी इसमें कोई फर्टिलाइज़र की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। फिर अगला प्लांट है डम्बकेन या फिर डाइफेनबेकिया। ये एक बहुत ही ब्यूटीफुल बड़ी पत्तियों वाला air purifying plant है। इसकी ग्रीन कलर की बड़ी-बड़ी पत्तियों में वाइट कलर का वेरिएशन होता है जो दिखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। ये भी एक लो मेंटेनेंस प्लांट है, इसमें कोई पेस्ट अटैक भी नहीं होता है और पानी भी तभी दे जब ऊपर की दो इंच तक की लेयर आपको ड्राई लगे। हाँ, ये प्लांट थोड़ा टॉक्सिक होता है तो अगर आपके घर में कोई पेट्स है तो उनको इससे दूर रखें।
ये एक शेड लविंग प्लांट है तो आप इसे इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में रखें। धूप में इसकी पत्तियाँ जल जाती है। नर्सरी में इसके छोटे प्लांट पचास रुपये से अस्सी रुपये तक मिल जाते हैं। फिर अगला प्लांट है सेंसेवेरिया, जिसे हम स्नेक प्लांट से भी जानते हैं। ये बहुत ही अच्छा एक एयर प्योरीफायर प्लांट है। ये दिखने में जितना अच्छा है उतनी ही इसकी डिमांड बहुत ही कम है, यानी आप इसे लगा के भूल जाओगे फिर भी ये आपके पास बना रहेगा, क्योंकि ये सेकुलेंट वैरायटी का प्लांट है। तो समर में आप हफ्ते में एक बार और विंटर में पंद्रह दिन में एक बार पानी दोगे फिर भी ये अच्छे से ग्रो करेगा। इसमें भी आपको कई वैरायटी ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि ये ड्वार्फ वैरायटी है। एक जो पहले बताई थी वो लंबे पत्तों वाली वैरायटी थी। इसके अलावा इसके पत्तों में येलो कलर की आउटलाइन होती है, उसमें भी एक ड्वार्फ वैरायटी होती है, एक लंबे पत्तों वाली वैरायटी होती है। ये भी आपको नर्सरी में पचास रुपये से सौ रुपये के बीच में मिल जाती है। इसमें भी साइड से बेबी प्लांट्स निकलते हैं, तो आप एक बार ये प्लांट ले आओ तो फिर आपके पास ये हमेशा रहेगा। फिर अगला प्लांट है pothos या मनी प्लांट। ये एक low demanding air purifying plant है। इसे आप मिट्टी और पानी दोनों में ग्रो कर सकते हो। इसे आप इनडायरेक्ट सनलाइट में रखें। ये मॉइस्चर लविंग प्लांट है तो आप इसके आसपास ह्यूमिडिटी बनाए रखें। इसमें भी आपको कई ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे ये नॉर्मल pothos है, उसके अलावा ये मार्बल क्वीन है, इसकी पत्तियों में मार्बल जैसी डिज़ाइन है। और फिर ये नियॉन pothos है, ये बहुत ही ब्राइट नियॉन कलर के इसकी पत्तियाँ होती है, तो ये भी बहुत ही खूबसूरत लगती है। इसके अलावा एक एंजॉय pothos होता है, जिसमें ग्रीन और वाइट के वेरिएशन में पत्ते होते हैं। नर्सरी में वैरायटी के हिसाब से इसकी प्राइस वेरी करती है, तो इसे भी इस वक्त आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। फिर अगला प्लांट है फिलोडेंड्रोन। ये बड़ी-बड़ी पत्तियों वाला ये प्लांट भी बहुत ही खूबसूरत लगता है। इसमें भी मनी प्लांट की तरह एरियल रूट निकलते हैं, तो जब इसे मॉसरोज पे चढ़ाते हैं तो थोड़े ही दिनों में ये पूरा गमला कवर कर लेता है। इसमें भी आपको बहुत सारी वैरायटी मिलेगी, जैसे कि ये डार्क ग्रीन कलर के इसके पत्ते हैं। इसे हार्ट शेप फिलोडेंड्रोन भी कहते हैं क्योंकि इसकी पत्तियाँ हार्ट की तरह होती हैं। फिर ये नियॉन कलर का फिलोडेंड्रोन जो आपके गार्डन को एकदम वाइब्रेंट लुक देता है और बहुत सुंदर लगता है। देखिए मेरी एक ब्रांच टूट गई है, लेकिन ये बहुत आसानी से कटिंग से लग जाता है, तो ये कटिंग भी लग जाएगी। और ये जो वैरायटी है, इसके जो नए पत्ते निकलते हैं वो कॉपर कलर के निकलते हैं, तो वो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। फिर जैसे जैसे वो पुराने होते जाते हैं तो वो ग्रीन कलर के हो जाते हैं।
इसे आप इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में रखें। वैसे ये लो लाइट में भी बहुत अच्छा ग्रो करता है। तो अगर आप इसको घर में रखोगे जहाँ बहुत कम लाइट आती है, फिर भी ये वहाँ पे अच्छे से ग्रोथ करेगा। इसे वेल ड्रेन मिट्टी में लगाए और पानी तभी दे जब इसकी एक इंच तक की लेयर सूख जाए। समर में रोज़ आप इसके पत्तों पर पानी का स्प्रे करें ताकि इसके आसपास नमी बनी रहे। तो ये भी बहुत ही लो मेंटेनेंस वाला एक प्लांट है और नर्सरी में भी इसके प्लांट पचास रुपये से लेकर सौ रुपये तक मिल जाते हैं। फिर अगला प्लांट है rubber plant. ये भी एक बड़े पत्तों वाला बहुत ही खूबसूरत एयर प्योरीफायर प्लांट है और इसकी भी मेंटेनेंस ना के बराबर है। इसे आप वहाँ रखें जहाँ पे इनडायरेक्ट सनलाइट आती हो, वहाँ ये बहुत अच्छे से ग्रो करता है। इसकी पत्तियाँ थिक होती है और इसे मॉइस्चर पसंद रहता है, तो इसे वेल ड्रेन मिट्टी में लगा के आप रेगुलर वाटरिंग करें। इसमें भी आपको वैरायटी ऑप्शन मिलते हैं। जैसे मेरा ये ब्लैक कलर का rubber plant है, इसके अलावा एक ग्रीन कलर का आता है और एक वेरिगेशन वाला भी आता है जिसके पत्तों में वेरिगेशन होता है। नर्सरी में इसके छोटे प्लांट पचास रुपये से लेकर सौ रुपये के बीच में मिल जाते हैं, लेकिन अगर आपका प्लांट बड़ा है तो उसकी प्राइस ज़्यादा होगी। फिर जो लिस्ट में अगला नाम है वो है अरेलिया। ये भी बहुत अच्छा लो लाइट में चलने वाला इंडोर प्लांट है। इसकी केयर भी ना के बराबर है। इसकी पत्तियाँ गोल गोल होती है और इसमें भी कई वैरायटी आती है और इसमें पत्तियों के साइज़ में डिफरेंस होता है। जैसे कि इसकी पत्तियाँ बड़ी है और इसके, इससे छोटी इसकी पत्तियाँ और इसके वेरिएशन में भी डिफरेंस है। फिर ये जो वैरायटी है ये बिना वेरिएशन वाला है और इसमें पत्तियाँ छोटी है, तो ये भी आपके गार्डन को बहुत अच्छा लुक देता है। इसे थोड़ा सूखा रहना पसंद है तो आप तभी पानी डालें जब आपको लगे कि एक से डेढ़ इंच तक की इसकी मिट्टी सूख गई है। ये मेरा ड्वार्फ वैरायटी का अरेलिया है जिसकी पत्तियाँ एकदम छोटी-छोटी है और ये ज़्यादा बढ़ता भी नहीं है। जब ये छोटा होता है तभी आपको इसे नीचे से प्रून कर देना चाहिए ताकि इसमें से मल्टीपल ब्रांचेस निकलेगी और वो घना लगेगा तो वो बहुत खूबसूरत दिखेगा। ये कटिंग से भी आराम से लग जाता है और नर्सरी में भी इसके प्लांट आराम से बीस रुपये से पचास रुपये तक मिल जाते हैं। फिर अगला जो प्लांट है बहुत ही खूबसूरत पत्तियों वाला प्लांट ficus. Ficus में बहुत सारी वैरायटी आती है। पार्क में जो भी हम डेकोरेटिव शेप के प्लांट देखते हैं जो बहुत अच्छे होते हैं, बहुत मन लुभावन होते हैं, वो ज़्यादातर ficus के प्लांट से ही बनाए जाते हैं। ये बहुत ही हार्डी लो मेंटेनेंस वाला प्लांट है और इसकी कटिंग भी बहुत आसानी से लग जाती है। मेरे पास जो ये प्लांट है ये ficus स्टारलाइट है। इसे आप इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में रखें इसे वार्म और ह्यूमिड टेम्परेचर पसंद है तो इसमें आप पानी का स्प्रे करो ताकि इसके आसपास नमी बनी रहे और इसके पत्ते भी क्लीन हो जाए और खूबसूरत दिखे। इसकी सिंपल वैरायटी बीस रुपये से तीस रुपये तक और ये वेरिगेशन वाली पचास रुपये से सौ रुपये तक मिलती है। फिर ये अगला प्लांट है syngonium. इसे एरोहेड प्लांट भी कहते हैं। ये भी एक बहुत ही अच्छा एयर प्योरीफायर प्लांट है और लो मेंटेनेंस प्लांट है। इसको आप वेल ड्रेन मिट्टी में और इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में रखिए। अगर इसके ऊपर धूप गिरती है तो इसकी पत्तियाँ जल जाती है। इसे आप इनडायरेक्ट लाइट में रखोगे तो ये इस तरह से घना रहेगा, लेकिन अगर आपने इसे लो लाइट में रखा तो फिर ये सिंगल डंडी की तरह बढ़ेगा। उसमें से अभी विंटर था तो मेरी सारी लीव्स झड़ गई है और अब इसमें ग्रोथ स्टार्ट हुई है तो ये बहुत ख़राब दिखता है। तो अब मैं इसकी दो से तीन कटिंग बनाकर इसको इसी में लगा दूँगी और इसे ब्राइट लाइट में रख दूँगी तो मेरे नए प्लांट तैयार हो जाएंगे। ये मॉइस्चर लविंग प्लांट है तो इसमें आप रेगुलर वाटरिंग करें, हाँ लेकिन ओवर वाटरिंग मत कीजिए। और इसमें नमी बनाए रखने के लिए इसके ऊपर आप रोज़ मिस्टिंग कीजिए, समर में तो ख़ास। इसमें भी आपको बहुत सारी वैरायटी मिल जाती है, जैसे ये मेरा पिंक syngonium है। उसके अलावा जो मैंने आपको अभी बताया ये वाला, ये मेरा जो नॉर्मल वैरायटी आती है ग्रीन वाली, वो वाली वैरायटी है। उसके अलावा ड्वार्फ वैरायटी में भी अब आता है। ये सारे प्लांट इतने महंगे नहीं होती है, बहुत सस्ते में मिल जाते हैं। फिर अगला प्लांट है ये croton. बहुत सारे कलर कॉम्बिनेशन वाला और डिफरेंट टाइप की पत्तियों वाला ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। ये भी आपको इस वक्त नर्सरी में बहुत सारे कलर कॉम्बिनेशन में और वैरायटी में मिल जाता है। ये भी बहुत महंगा प्लांट नहीं है। इसे आप वहाँ रखिए जहाँ पे छनके धूप आती हो, या फिर सुबह की तीन से चार घंटे की इसे धूप मिलेगी तो भी ये बहुत अच्छे से ग्रो करता है। अगर इसको थोड़ी सी भी धूप मिलेगी तो इसके पत्तों में जो ये कलर का वेरिएशन है वो वाइब्रेंट रहेगा, और अगर ये इसको धूप नहीं मिलेगी तो ये थोड़ा सा कम हो जाएगा। इसमें रेगुलर वाटरिंग करें, क्योंकि अगर इसकी मिट्टी ड्राई हो गई और इसके पत्ते अगर जो लटक गए तो फिर उसको रिवाइव होने में बहुत देर लगती है। तो इसमें मॉइस्चर लेवल बनाए रखें। और हाँ, इस प्लांट में छोटे-छोटे वाइट फ्लाइज भी होती है, तो महीने में एक बार आप इसको नीम ऑयल का इसमें स्प्रे कर दीजिए। बाकी जितने भी मैंने प्लांट बताए उसमें किसी में भी पेस्ट अटैक होता नहीं है। सिर्फ एक यही प्लांट है जिसमें आपको नीम ऑयल का स्प्रे करना है। ये प्लांट भी आपको नर्सरी में बहुत सारे कलर कॉम्बिनेशन में मिल जाते हैं और ये भी तीस रुपये से होके सौ रुपये तक प्लांट के हिसाब से वेरी करते हैं।
तो ये थे कुछ रंग बिरंगी पत्तियों वाले प्लांट, low maintenance plant और air purifying plant, जिसे आप अपने गार्डन में इस वक्त ऐड कर लीजिए। अगर आप नर्सरी जाते हैं तो इसे लेना बिल्कुल मत भूलिएगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिए। Thank you.